Hello student, my name is Sampat Raj Nagar. मैं बोल रहा हूँ S R biology online classes से। तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। सेल है, न्यूसिलस है, न्यूसिलस में एक single cell hypodermal cell separate होगी। सेपरेट होकर के इस सेल को आप बोलोगे फिर आर्की स्पोरियल सेल। क्या बोला जाएगा? आर्की स्पोरियल सेल। और इस आर्की स्पोरियल सेल में, आर्की स्पोरियल सेल में ट्रांसवर्स डिवीजन होता है। ट्रांसवर्स डिवीजन होगा। ट्रांसवर्स डिवीजन एक प्रकार का माइटोसिस है। तो आपके टू टाइप के सेल बन गए, ये वाली सेल, ये टू टाइप की सेल बन गई। इसमें फर्स्ट जो आउटसाइड का जो सेल है उसको बोला जाएगा primary parietal cell, primary parietal cell बोला जाएगा। और सेकंड स्पोरोजिनस सेल बनेगा। क्या बनेगा? स्पोरोजिनस सेल बनेगा। और ये स्पोरोजिनस सेल बाद में ये वाला तो क्या हो जाएगा? पेराइटल सेल हो जाएगा। प्राइमरी सेल से स्पोरोजिनस सेल्स था, इसको आप प्राइमरी बोल सकते हो दोनों को, प्राइमरी पेराइटल सेल और प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल। अब इसको आप पेराइटल सेल बोल दो या स्पोरोजिनस सेल था। अब ये स्पोरोजिनस सेल किसके लायक बिहेव करेगी? Mega spore mother cell, MMC.
Parietal cell and sporogenous cell किसमें कन्वर्ट हो गई? स्पोरोजिनस टिश्यू था ना, जैसे sporogenous tissue, micro sporogenous tissue, micro sporogenous tissue से आप माइक्रो स्पोर मदर सेल बन जाएगा। यहां पर ये स्पोरोजिनस टिश्यू से यहां पर मेगा स्पोर मदर सेल बनेगा, mega spore mother cell. Parietal cell भी टू एन है और मेगा स्पोर मदर सेल भी टू एन है। अब क्या होगा, जो पेराइटल सेल हैं, पेराइटल सेल हैं वो क्या करेगी, पेराइटल सेल का थोड़ा यहां लिख देता हूं। पेराइटल सेल माइटोसिस किया जाएगा पेराइटल सेल में और डिवाइड होकर के आउटर साइड इंटीग्यूमेंट का फॉर्मेशन करेगी। किसका फॉर्मेशन करेगी? इंटेग्यूमेंट का फॉर्मेशन करेगी। देन क्या होगा, एमएमसी जो है, हाँ आउट नहीं, पेराइटल सेल से पेराइटल सेल में माइटोसिस डिवीजन होगा, सेल का फॉर्मेशन करेगा ये आउटसाइड, ये पेराइटल सेल आउटसाइड सेल का फॉर्मेशन करेगा और इंटेग्यूमेंट का फॉर्मेशन करेगा, इंटेग्यूमेंट का फॉर्मेशन करेगा। और इनसाइड जो एमएमसी बची है, माइक्रो स्पोर मदर सेल बचा है, सॉरी मेगा स्पोर मदर सेल बचा है, इस मेगा स्पोर मदर सेल में होगा meiosis. Mega spore mother cell में क्या होगा? मियोसिस होगा। ये वाला बन गया डायग्राम। अब इस मेगा स्पोर मदर सेल में क्या हो जाएगा? मियोसिस हो जाएगा। मेगा स्पोर मदर सेल में मियोसिस होगा तो क्या होगा? मेगा स्पोर मदर सेल में मियोसिस होगा तो क्या बनेगा? मियोस। ध्यान में रखना है यहाँ पर जो मेगा स्पोर मदर सेल है ना, कौन सा साइड प्रेजेंट रहेगी? माइक्रोपाइलर एंड की तरफ रहेगी ये माइक्रो स्पोर मदर सेल। जो मेगा स्पोर मदर सेल है वो माइक्रोपाइलर जो एंड रहेगा उसके साइड रहेगी।
मेगा स्पोर मदर सेल कहाँ किस साइड रहेगा? इसमें दो डायरेक्शन रहेगा ना, एक डायरेक्शन तो आपका चलाजल एंड और एक डायरेक्शन आपका माइक्रोपाइलर एंड, दोनों डायरेक्शन रहेगा। तो उस डायरेक्शन को आपके हिसाब से मेंशन कर लेना, जैसा आप ओव्यूल बनाओगे ना वैसा आप उसको मेंशन कर लेना। तो आपका जो मेगा स्पोर मदर सेल रहेगा वो चलाजल माइक्रोपाइलर एंड की साइड पर रहेगा। देन कंडीशन बोला जाए मेगा स्पोर जो मदर सेल है, ये मेगा स्पोर मदर सेल, भाई आप जानते हो जो ओव्यूल होता है उस ओव्यूल में दो टू एंड प्रेजेंट होते हैं, एक होता है माइक्रोपाइलर एंड, सेकंड होता है चलाजल एंड। एंड जो माइक्रोपाइलर जो एंड होता है उसके साइड पर आपका क्या प्रेजेंट होगा, मेगा स्पोर मदर सेल क्या प्रेजेंट रहेगा, यहाँ पर लिख रखा है मैं micro mega spore mother cell कौन सा साइड रहेगा, माइक्रोपाइलर एंड की तरफ रहेगा। ओके, अब क्या होगा, मेगा स्पोर मदर सेल में मियोसिस होगा, मियोसिस होगा तो फोर मेगा स्पोर बनेंगे, फोर मेगा स्पोर बनेंगे। कितने मेगा स्पोर बनेंगे, फोर मेगा स्पोर बनेंगे। और जितने भी मेगा स्पोर बनेंगे वो सब लीनियर फॉर्म में अरेंज्ड होंगे। कौन से फॉर्म में अरेंज होंगे, लीनियर फॉर्म में अरेंज्ड होंगे। कौन से फॉर्म में अरेंज होंगे, लीनियर फॉर्म में। तो ये हो जाएगा लीनियर टेट्राड ऑफ मेगा स्पोर। ये क्या हो जाएगा, linear tetrad of mega spore रहेगा। भाई आप मे, मेगा स्पोर हो गया ना, डायरेक्ट मेगा स्पोर टेट्राड बोलोगे ना, यहाँ पर डायरेक्ट आप क्या करो, मियोसिस करो तो या तो फिर टू सेल्स बनाओ या फिर टू सेल्स से फोर सेल बनाओ। यहाँ पर मैंने क्या किया, डायरेक्ट ही फोर सेल बनाया है। देन अपन क्या करते हैं, फोर सेल का आपका मेगा स्पोर टेट्राड बन गया। अब यहाँ पर जो फोर मेगा स्पोर बने हैं, जो फोर मेगा स्पोर बने हैं उनमें से three mega spore, three mega spore degenerate होंगे। क्या होंगे, थ्री मेगा स्पोर डीजनरेट होंगे।
थ्री मेगा स्पोर डिजनरेट हो जाएँगे और वन मेगा स्पोर रिमेन रहेगा, वन मेगा स्पोर रहेगा। और जो वन मेगा स्पोर जो रिमेन रहेगा, बचेगा, वो कौन से साइड का रहेगा? जिसको आप वन जो मेगा स्पोर रिमेन रहा है, इस वन मेगा स्पोर जो रिमेन रहेगा इसको आप बोल सकते हो फंक्शनल मेगा स्पोर। भाई फोर मेगा स्पोर बने हैं, फोर मेगा स्पोर में से थ्री मेगा स्पोर तो डिजनरेट हो जाएँगे, फिर उनमें से वन मेगा स्पोर रिमेन रहेगा, और जो वन मेगा स्पोर रहा उसको आप क्या बोलोगे? फंक्शनल मेगा स्पोर बोल सकते हो, या उधर साइड पर भी लिख सकते हो आप। वन जो फंक्शनल मेगा स्पोर रहेगा, ये फंक्शनल मेगा स्पोर भी कौन सी साइड पर प्रेजेंट रहेगा? चलाजल एंड के साइड पर। जो चलाजल एंड रहेगा, चलाजल एंड वाला मेगा स्पोर मदर सेल में जो मेगा स्पोर बनेगा वो क्या रहेगा? एक्टिव रहेगा। तो चलाजल एंड पर वन मेगा स्पोर एक्टिव रहेगा। हाँ, चलाजल एंड पर होगा, ऐसा इसका कंसेप्ट है पूरा। भाई स्टार्टिंग में जो रहेगा उसको आप माइक्रोपाइलर एंड पर मानोगे। अब यहाँ पर जैसे आप वो बनाओगे ना इंटीग्यूमेंट, उसी हिसाब से आपको अरेंजमेंट करना पड़ेगा, उसी हिसाब से आप भाई आपने यहाँ पर यदि आपने क्या बनाया ऐसे बनाओगे ना इंटीग्यूमेंट, तो फिर उस मेगा स्पोर को आप चलाजल एंड की साइड पर बना दो, जो फंक्शनल मेगा स्पोर बनेगा उस हिसाब से आपको थोड़ा डिजाइन रखना पड़ेगा, थोड़ा सा टर्म आपको लर्न याद रखना पड़ेगा। जो मेगा स्पोर मदर सेल बना है वो तो चला माइक्रोपाइलर एंड की तरफ एक्टिव रहेगा। मेगा स्पोर मदर सेल में आपने मियोसिस करा, mega spore four mega spore बने, फोर मेगा स्पोर कौन से फॉर्म में? लीनियर टेट्राड फॉर्म में अरेंज है। उनमें से जो फोर मेगा स्पोर में से थ्री मेगा स्पोर डिजनरेट हो जाएँगे, और थ्री मेगा स्पोर डिजनरेट में होने के बाद वन मेगा स्पोर जो रिमेन रहेगा उसको फंक्शनल मेगा स्पोर बोला जाएगा, और वो functional mega spore chalazal end side पर रहेगा।
अब जैसा डायग्राम में आप इमेजिन करोगे उसी हिसाब से आपको थोड़ा सा आपको मैनेज करना पड़ेगा कि आपने किस तरफ आपने चलाजल एंड माना, किस तरफ माइक्रोपाइलर एंड माना, उस हिसाब से आप, मैं थोड़ा सा डिजनरेट कर देता हूँ। मानना अपन को, इमेजिन अपन को करना है। डायग्राम को अपने हिसाब से कैसे भी बनाए, लेकिन अपन को लिखना है। तो three mega three mega spore, three mega spore degenerate, ये फंक्शनल मेगा स्पोर है। और इस फंक्शनल मेगा स्पोर कौन सी साइड पर रहेगा? चलाजल एंड साइड पर रहेगा। कौन से साइड पर रहेगा? चलाजल एंड साइड पर रहेगा। वह कुछ क्लियर माता जी? न्यूसिलस लिया, न्यूसिलस में से वन सेल सेपरेट हुआ, हाइपोडर्मल सेल आर्कीस्पोरियल बिहेव करा। आर्कीस्पोरियल सेल में ट्रांसवर्स डिवीजन हुआ तो टू सेल बना, प्राइमरी पेराइटल सेल और sporogenous cells, primary sporogenous cell. अब primary parietal cell parietal cell की तरह बिहेव करेगी और primary sporogenous cell mega spore mother cell की तरह बिहेव करेगी। जो पेराइटल सेल है वो बाद में क्या करेगा, माइटोसिस डिवीजन करके इंटेग्यूमेंट का फॉर्मेशन करेगा। और जो मेगा स्पोर मदर सेल है वो माइक्रोपाइलर एंड साइड रहेगा और उस मेगा स्पोर मदर सेल में मियोसिस होगा तो आपके फोर मेगा स्पोर बनेंगे जो कि लीनियर टेट्राड में अरेंज रहेंगे, जिनमें से फोर मेगा स्पोर में से आपका थ्री मेगा स्पोर डिजनरेट होंगे, वन मेगा स्पोर रिमेनिंग रहेगा जो कि मैं, मैं फंक्शनल मेगा स्पोर बोला जाएगा, जो चलाजल एंड साइड पर रहेगा। ये थ्री मेगा स्पोर डिजनरेट हो गए और functional mega spore chalazal end side रहेगा। जैसा डायग्राम बनाओ तो उस हिसाब से आप मैनेज कर सकते हो। ये हो गया डायग्राम। देन स्टार्ट करते हैं वापस आगे।
अब क्या होगा, मेगा स्पोर में क्या होगा, पहले क्या करेगा, साइज इंक्रीज करेगा। मेगा स्पोर पहले क्या करेगा, साइज इंक्रीज करेगा। तो देखना अब, अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा बाहर का भी डिजाइन कर देता हूँ, क्योंकि साथ साथ में ओव्यूल का डेवलपमेंट भी चल रहा है साथ में। ये वाला स्ट्रक्चर भी मैं आपको बना देता हूँ। अब क्या हुआ, ये तो न्यूसिलस हो गया। अब न्यूसिलस में क्या होगा, ये मेगा स्पोर है, इस मेगा स्पोर ने साइज इंक्रीज किया और ये मेगा स्पोर का न्यूक्लियस, ये फंक्शनल मेगा स्पोर है ना, फंक्शनल मेगा स्पोर ने क्या किया, साइज इंक्रीज किया। साइज इंक्रीज करने से क्या हुआ, केवल उसका सिंगल न्यूक्लियस रहा। अब इस फंक्शनल मेगा स्पोर है ना, किसकी तरह बिहेव करेगा, एम्ब्रायोसेक की तरह बिहेव करेगा। किसकी तरह बिहेव करेगा, एम्ब्रायोसेक। और ये एम्ब्रायोसेक एक टाइप का क्या है, फीमेल गैमेटोफाइट। तो यहाँ पर जो एम्ब्रायोसेक हैं वो फीमेल गैमेटोफाइट की तरह बिहेव करेगा। अब यहाँ क्या है, सिंगल न्यूक्लियस प्रेजेंट है। अब सिंगल न्यूक्लियस में पहले क्या होगा, माइटोसिस होगा, सिंगल माइटोसिस होगा, फ-, यहाँ प्रथम माइटोसिस होगा, सिंगल माइटोसिस होगा। इसको मैं यहाँ पर क्या बन जाएगा, फीमेल गैमेटोफाइट बनी गया। माइटोसिस होगा तो क्या होगा, वन न्यूक्लियस से टू न्यूक्लियस बनेंगे, आउटसाइड आपका न्यूसिलस है ही। अब बार बार बनाने की कोई ऐसा समझने के हिसाब से आप वो डिजाइन कर सकते हो। फिर यहाँ पर माइटोसिस होगा, सेकंड माइटोसिस होगा, ऐसे मैं डायरेक्ट लिख सकता था। टू माइटोसिस होंगे, सेकंड माइटोसिस होगा तो क्या होगा, फोर, फोर न्यूक्लियस बनेंगे। आउट दोनों साइड पर टू टू न्यूक्लियस बन गए ना। देन फिर आप फिर थर्ड माइटोसिस होगा, फिर क्या होगा, थर्ड माइटोसिस होगा, फोर से एट न्यूक्लियस हो गए। एट न्यूक्लिएट कंडीशन हो गया, अपन ने बोला था ना एट न्यूक्लिएट कंडीशन और seven celled condition, eight nucleate condition हो गया। अब इनमें से इसको आप माइक्रोपाइलर एंड मान लो, अपर वाले को चलाजल एंड मान लो, लोअर वाले को माइक्रोपाइलर एंड और लो अपर वाले को चलाजल एंड मान लो। माइक्रोपाइलर एंड से भी वन न्यूक्लियस मिड में आएगा और अब जो चलाजल एंड से भी वन न्यूक्लियस मिड में आएगा। इसको फिर आप सेकेंडरी न्यूक्लियस बोल सकते हो। दोनों आपस में कनेक्ट हो गए, ये सेकेंडरी न्यूक्लियस हो गया। और यहाँ पर भी ये आपके पास थ्री न्यूक्लियस है और यहाँ पर भी ये थ्री न्यूक्लियस है, हो गया थ्री न्यूक्लियस, थ्री न्यूक्लियस।
देन क्या होगा, जितने भी न्यूक्लियस है उन न्यूक्लियस में यहाँ पर जो न्यूक्लियस हो रहा है ना माइटोटिक डिवीजन, वो फ्री न्यूक्लियर डिवीजन हुआ है। कौन सा डिवीजन हो रहा है? Free nuclear division. और फ्री न्यूक्लियर डिवीजन कितने बार हुआ? थ्री टाइप, थ्री टाइम हुआ। और न्यूक्लियर डिवीजन एक प्रकार का माइटोसिस ही है, तो यहाँ थ्री माइटोसिस होंगे, जिसके बाद मतलब कंटिन्यूअसली होंगे। यहाँ पर मिड सेशन में वाल फॉर्मेशन नहीं हुआ है, यहाँ पर वाल फॉर्मेशन नहीं हुआ, सेल मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन नहीं हुआ। अब क्या होगा, यहाँ पर जो भी जितने भी न्यूक्लियस बने हैं उन न्यूक्लियस में क्या होगा, है ना, इनमें वाल का फॉर्मेशन होगा, मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन होगा, मेम्ब्रेन फॉर्मेशन होगा या वाल फॉर्मेशन, आप ये वाला कंडीशन हो जाएगा। हो गया। ये वाला सेल तो आपका थ्री तो एंटीपोडल सेल्स हो जाएगा, ये एंटीपोडल सेल हो जाएगा, पोलर न्यूक्लियाई बोल सकते हो, सेकेंडरी न्यूक्लियस बोल सकते हो, ये सेकेंडरी सेल हो जाएगा, है ना, सेकेंडरी सेल होगा ना, या सेंट्रल सेल हो जाएगा, और एक सेल हो जाएगा सिनर्जिड सेल हो जाएगा, और एग अपरेटस हो जाएगा, ये एग अपरेटस हो जाएगा। ये आपका कंप्लीट एक फीमेल गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट हो जाएगा। और यहाँ पर, यहाँ जी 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 एक मिनट, वो थोड़ा सा को वो थोड़ा आपको साइड पर बोर्ड किया ना तो इस चक्कर में थोड़ा सा वो हो गया क्लियर यहाँ तक। यहाँ पर क्या कंडीशन है आपके पास, यहाँ पर जो एम्ब्रायो सेक बना है, जो यहाँ पर फीमेल गैमेटोफाइट बना है, उस फीमेल गैमेटोफाइट में seven celled and eight nucleate condition है। ऐसा जो फीमेल गैमेटोफाइट होता है जिसमें seven celled eight nucleate condition होती है, ऐसा जो फीमेल गैमेटोफाइट होता है ना, ऐसा जो एम्ब्रियो सेक होता है ना, जिसमें सेवन सेल्ड और एट न्यूक्लिएट कंडीशन प्रेजेंट होती है, ऐसे एम्ब्रियो सेक को बोला जाता है पोलीगोनम टाइप का एम्ब्रियो सेक। क्या बोला जाता है? पोलीगोनम टाइप का एम्ब्रियो सेक बोला जाता है। मतलब जो ध्यान में रखना। और यहाँ पर जो पोलीगोनम टाइप का एम्ब्रियो सेक जो डेवलप हो रहा है, पोलीगोनम टाइप का एम्ब्रियो सेक जो डेवलप हो रहा है, वो एक प्रकार का मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट को शो करता है। क्या करता है? मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट को शो करता है। जो आपका यहाँ पर मेगा, क्योंकि ध्यान में रखना जो आपका, जी जी एक मिनट हो गया, ठीक है ना यहाँ, हाँ जी जी माता जी, इसको आप polar cell, polar nuclei, polar nuclei बोल सकते हो, बोल सकते हो या सेकेंडरी न्यूक्लियस, पोलर न्यूक्लियाई या इसको आप बोलते हो सेकेंडरी न्यूक्लियस।
क्या बोलते हैं? सेकेंडरी न्यूक्लियस बोलते हैं, ठीक है ना। फिर यहाँ पर बोल रहा है कि यहाँ जो डेवलपमेंट हो रहा है वो पोलीगोनम, पोलीगोनम एम्ब्रियोसेक, मतलब पोनी, पोलीगोनम टाइप का, सॉरी मोनोस्पोरिक टाइप का डेवलपमेंट है। यहाँ पर क्या हो रहा है, मोनोस्पोरिक टाइप का डेवलपमेंट इस वजह से बोला है क्योंकि थ्री मेगा स्पोर, जो three mega spore mother cell degenerate हुई है और three mega spore mother cell से वन मेगा स्पोर रिमेनिंग रहा है और उसके डेवलपमेंट से आपका एम्ब्रियो सेक का डेवलपमेंट हो रहा है और इस वजह से यहाँ पर जो वन मेगा स्पोर से डेवलपमेंट हो रहा है इसलिए इसको आप बोल रहे हो मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट। और इस वजह से जो यहाँ एम्ब्रियो सेक बन रहा है वो सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएट बन रहा है और वो किसमें डिस्कवर किया गया है, पोलीगोनम टाइप का एक प्लांट होता है, पोलीगोनम प्लांट होता है, पोलीगोनम प्लांट होता है। और इस पोलीगोनम प्लांट में इस टाइप का डेवलपमेंट या इस टाइप का मोनोस्पोरिक टाइप का डेवलपमेंट डिस्कवर किया है किसने, स्ट्रासबर्गर ने। एक साइंटिस्ट है स्ट्रासबर्गर, कौन है, स्ट्रास, स्ट्रासबर्गर ने इस प्लांट में इस टाइप का डेवलपमेंट, इस टाइप का डेवलपमेंट देखा है तो उसको बोला है पोलीगोनम टाइप का एम्ब्रियो सेक। तो क्या हुआ, यहाँ पर वन मेगा स्पोर से आपको सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएट कंडीशन बना है और वन मेगा स्पोर से एम्ब्रियो सेक का डेवलपमेंट हो रहा है, तो इस वजह से मोनोस्पोरिक एम्ब्रियो, मोनोस्पोरिक टाइप का डेवलपमेंट बोल सकते हो आप। यदि आप टू मेगा स्पोर से, टू मेगा स्पोर से आप एम्ब्रियो सेक का डेवलपमेंट करते हो तो उसमें फिर थ्री माइटोसिस हो गए। कितने माइटोसिस होंगे, थ्री माइटोसिस होंगे और वहां पर टू से आपके फोर बनेंगे, फोर से डायरेक्ट एट बनेंगे, फिर वो बाई स्पोरिक टाइप का एम्ब्रियो सेक का डेवलपमेंट होगा। थ्री टाइप के यहाँ पर थ्री मेगा स्पोर रिमेनिंग नहीं रहेंगे तो फिर डायरेक्ट क्या होगा, टेट्रा स्पोरिक डेवलपमेंट। टेट्रा स्पोरिक जो डेवलपमेंट रहेगा, ये सब चीजें ना बीएससी लेवल तक का है, फिर वहां पर फिर इनके बारे में पूरा डिस्क्राइब है, मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट, बाइस्पोरिक डेवलपमेंट और टेट्रास्पोरिक डेवलपमेंट। और टेट्रास्पोरिक डेवलपमेंट में वन में वन माइटोसिस होगा जिससे फोर मेगा फोर क्या बनेंगे आपके, फोर मेगा स्पोर से डायरेक्ट जो फोर यहाँ पर क्या होगा, फोर जो मेगा स्पोर के जो न्यूक्लियस है उनसे डायरेक्ट फिर आपका क्या बनेगा, एम्ब्रियो सेक बन जाएगा।
वहां पर फिर कंडीशन अलग सो रहेगी, ऐसा रहेगा। तो ये डेवलपमेंट भी फिर अलग-अलग टाइप का होता है। पहला हो गया मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट, फिर डाइस्पोरिक डेवलपमेंट, फिर टेट्रास्पोरिक डेवलपमेंट। और यहाँ पर अपने जो बुक में दे रखा है वो मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट दे रखा है, जिससे कि आपको टेट्रा टेट्रा टेट्राड कंडीशन है। यहाँ पर आपको eight nucleate seven celled stage और इस टाइप का डेवलपमेंट आपका पॉलीगोनम टाइप, पॉलीगोनम प्लांट में डिस्कवर किया और स्ट्रासबर्गर ने ऐसा बोला। हुआ कुछ समझ में आया? तो यहाँ पर दे रखा है फिर आगे polygonum type of embryo sac is most common type in angiosperm, जो आप कैप्सेला प्लांट है उसमें भी देखा गया है। और polygonum type of embryo sac develop from single megaspore, it is called monosporic embryo sac. इस लाइन को लिखवा दूं आपको, नहीं तो आपके पास जो सीट है ना आपका मॉड्यूल नंबर वन, उस मॉड्यूल नंबर वन कहां पर है फिर वो आपके पास? मतलब आप अभी आपके घर पे नहीं हो, ओके, मतलब अभी किसी जगह पर हो, ओके ओके, कोई दिक्कत नहीं है। एनसीईआरटी बुक तो है ना आपके पास? ओके, तो आप तो देख लेते ना भाई कौन सा चैप्टर अपन को चल रहा है। भाई आपको तो पता है ना भाई, साथ साथ में सॉल्यूशन हो जाता है भाई आपका। आप ऐसे देख लेते भाई कौन सा चैप्टर अपन का रन कर रहा है, ऐसा तो आता ना आपको भाई। आपको सेकंड चैप्टर रन कर रहा था तो चैप्टर देख लेते, चैप्टर में पता लग जाता। तो साथ साथ में इसके जो भी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस थे वो साथ में सोल्व हो जाते, जो भी होगा अपना क्लियर हो जाता साथ में। हाँ तो क्लास तो ले लोगे ना कल? हम्म, ओके ओके, तो कल शाम को अपन जी भाई आपका मॉड्यूल नंबर वन है आपका और मेरा जो है ना मॉड्यूल वो सेम ही है। मैं सेम लाया हूँ, इस वजह से आपको भी दिक्कत नहीं आए, मेरे को भी दिक्कत नहीं आए। आपको बताने में जो भी है ना वो क्लियर चलेगा पूरा सेम। तो आपका मॉड्यूल नंबर वन है और उसमें आपका चैप्टर उसमें सीरियल नंबर का थ्री चैप्टर है SEXUAL REPRODUCTION IN FLOWERING PLANT, तो वहाँ पर पेज नंबर देख लीजिए, वहाँ पर जो भी होगा, कोई एक्स्ट्रा भी आप देखते हो तो वहाँ से देख सकते हो, कोई वहाँ पर कोई एक्सप्लेन नहीं हो रहा है, कोई समझ में नहीं आ रहा है तो फिर आप, अभी मैंने एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ही कवर कराया है, आप डीपली में देखना, हाँ अब कोई डीपली देखना चाहते हो तो वहाँ देख लेना, कोई वहाँ से भी फिर कुछ कंसेप्ट में कोई प्रॉब्लम है तो वो क्लियर अपन को फिर आपको मैं क्लियर करवा दूंगा। तो अपन बात कर रहे थे Polygonum, Polygonum type of embryo sac, Polygonum type of embryo sac is most common type, most common type in angiosperm. और मोस्ट कॉमन एंजियोस्पर्म में किसका आप स्टडी कर रहे हो? कैप्सेला का। Then Polygonum, Polygonum type of embryo sac of Polygonum type embryo sac develop from single megaspore. Polygonum type of embryo sac is most common type angiosperm. Angiosperm में जो पॉलीगोनम टाइप का एम्ब्रियो सेक है मोस्ट कॉमन है, मैक्सिमम ये देखने को मिलेगा। मैंने कैप्सेला में जो मोनोटिपिक प्लांट है एक स्टडी के हिसाब से इसको मेन यूज किया जाता है। Polygonum type of embryo sac develop from single megaspore. Single megaspore से क्या हुआ, इसका डेवलपमेंट हुआ है, इसलिए इसको मोनोस्पोरिक एम्ब्रियो सेक भी बोला गया है। यहाँ पर ये आपके डायग्राम बना, बना है मेनली ओनली एम्ब्रियो सेक का, और इस एम्ब्रियो सेक में भी मेनली सिनर्जिड सेल के बारे में एक्सप्लेन करने के लिए।
तो जो सिनर्जिड सेल्स होती है, इन सिनर्जिड सेल में फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स देखने को मिल रही है। फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स है और ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स जो फॉर्म हो रही है वो एक प्रकार के स्पेशल सेलुलर थिकनिंग है, मतलब से जो सेलुलोज से बने हुए सब्सटेंस है ना, उनसे बना हुआ एक थिकनिंग है। और ये थिकनिंग जो है वो एक तरह से माइक्रोपाइलर टिप के साइड पर प्रेजेंट है। क्या है? माइक्रोपाइलर टिप के साइड पर प्रेजेंट है, इसलिए इनको यहाँ पर जो फिंगर लाइक जो प्रोजेक्शंस हैं उनको बोला जाता है फिलीफॉर्म एपरेटस। क्या बोला जाता है? फिलीफॉर्म एपरेटस बोला जाता है। और इन फिलीफॉर्म एपरेटस के थ्रू, मतलब इन फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस के through, in finger like, finger like structures भी बोल सकते हो या फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस भी बोल सकते हो। तो इन फिलीफॉर्म एपरेटस के थ्रू केमिकल का सिक्रेशन होता है। वो केमिकल क्या करेगा, जैसे पोलन ट्यूब, जैसे वहां पर पोलन ग्रेन स्टिग्मा पर रीच करेंगे, वहां जैसे जर्मिनेट होंगे, जर्मिनेट होकर के पोलन ग्रेन क्या करेंगे, वहां से उसको पेनेट्रेट करेंगे स्टाइल से ओवेरी में, ओवेरी से ओव्यूल के पास जैसे पहुंचेंगे तो ओव्यूल के पास माइक्रोपाइल प्रेजेंट होता है। यहाँ ओव्यूल के पास क्या होता है, माइक्रोपाइल प्रेजेंट होता है। इसमें क्या आ जाएगा आपका माइक पोलन ट्यूब आ जाएगा यहाँ से। जैसे यहाँ पर पोलन ट्यूब एंट्री हो जाएगी तो पो-, पोलन ट्यूब एंट्री होने के बाद जैसे यहाँ पर ये आ जाएगा तो पोलन ट्यूब को ये क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। यहाँ से जो केमिकल सिक्रेट होगा वो पोलन ट्यूब को क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। अट्रैक्ट जैसे करेगा तो ये पोलन ट्यूब इनसाइड एंटर करेगा और एंटर करने के बाद यहाँ पर आपका वन साइड का सिनर्जिड, वन टाइप का वन साइड का सिनर्जिड क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा। और फिर बाद में क्या करेगा, ये पोलन ट्यूब क्या कर जाएगा, एंटर कर जाएगा और साथ में पोलन ट्यूब का क्या हो जाएगा, ब्रेक डाउन हो जाएगा। पोलन ट्यूब का क्या हो जाएगा, ब्रेक डाउन हो जाएगा। और पोलन ट्यूब का जैसे ही ब्रेक डाउन होगा तो यहाँ से इसके इनसाइड जो भी मेल गेमेट थे, पोलन ट्यूब में जो ट्यूब न्यूक्लियस था वो तो ब्रस्ट हो जाएगा, वो तो डिस्ट्रॉय हो जाएगा और टू मेल गेमेट को फिर यहाँ पर रिलीज कर दिया जाएगा। यहाँ पर फिर टू मेल गेमेट का रिलीज कर दिया जाएगा और फिर इन टू मेल गेमेट का क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा। वन मेल गेमेट का फर्टिलाइजेशन तो एक सेल से होगा और सेकंड मेल गेमेट का सेकेंडरी न्यूक्लियस से होगा। तो फिर आपने इस, थोड़ा बोला होगा डबल फर्टिलाइजेशन, किसी जगह बोला था आपने डबल फर्टिलाइजेशन। तो डबल फर्टिलाइजेशन में क्या होता है, यहाँ पर टू टाइम क्या होता है, फर्टिलाइजेशन होता है। वन टाइम तो मेल गेमेट का एक सेल से फर्टिलाइजेशन होगा, तो ये एक टाइप का ट्रिप इसको बोला जाता है ट्यू फर्टिलाइजेशन।
सत्य वाला फर्टिलाइजेशन बोला जाता है और ये वाला था फॉल्स फर्टिलाइजेशन। यहाँ पर थ्री न्यूक्लियस का फ्यूजन होता है, इसलिए इसको ट्रिपल फ्यूजन बोला जाता है। तो ऐसा प्रोसेस अपन जब पोलन पिस्टिल इंटरेक्शन या जैसे फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होगा वहां पर ये वाला कंडीशन देखोगे तो यहाँ पर वन मेल गेमेट का, वन फीमेल गेमेट का, वन, वन मेल गेमेट का सेकेंडरी न्यूक्लियस से फ्यूजन होगा, तो ये प्रोसेस वो हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, मेन अपन का रोल देखना था फिंगर लाइक प्रोजेक्शन जो माइक्रोपाइलर टिप पर प्रेजेंट है, जिनको क्या बोला फिलीफॉर्म एपरेटस, जिनके थ्रू केमिकल का सिक्रेशन होता है, जो क्या करेंगे पोलन ट्यूब को अट्रैक्ट करेंगे और सिनर्जिड सेल्स क्या हो गई फिर गाइड करके उसके इनसाइड एंटर कर जाएगा। तो ये आपका क्या हो गया, मेल गेमेटोफाइट का डेवलपमेंट और फीमेल गेमेटोफाइट का डेवलपमेंट फिनिश। Then start होगा फिर pollination, नया पॉइंट, पॉइंट स्टार्ट होगा pollination. Pollination का मीन्स, pollination का मीन्स क्या होगा, तो यहाँ पर क्या होगा, एंथर पर पोलन ग्रेन का फॉर्मेशन होगा, इन पोलन ग्रेन का ट्रांसफर होगा किसके थ्रू, या तो सेल्फ जाएगा या एयर के थ्रू जाएगा, वाटर के थ्रू जाएगा या इंसेक्ट के थ्रू जाएगा, बाय एनिमल के थ्रू जाएगा, मीन्स क्रॉस। तो क्या होगा, पोलन ग्रेन का ट्रांसफर हो रहा है स्टिग्मा पर। तो इस प्रोसेस को आप बोल सकते हो पोलन ग्रेन का स्टिग्मा पर ट्रांसफर होना pollination बोला जाएगा। पोलन ग्रेन का पोल, पोलन ग्रेन का स्टिग्मा पर ट्रांसफर होना pollination बोला जाएगा। अब यहाँ पर जो पोलन ग्रेन्स होता है, जो pollination होता है, तो फ्लावरिंग प्लांट में क्या होता है, बहुत टाइप के गैमेट्स होते हैं, जिसमें मेल गैमेट्स भी होता है और फीमेल गैमेट्स होता है। लेकिन यहाँ पर जो भी गैमेट्स बनेंगे पोलन ग्रेन में जो भी गैमेट्स थे वो मोटाइल थे नॉन मोटाइल थे? पोलन ट्यूब में जो गैमेट्स बनेंगे, जो गैमेट ट्रांसफर होंगे स्टिग्मा वहाँ पर आपने फीमेल गैमेट तक, वो मोटाइल गैमेट होंगे कि फीमेल मोटाइल गैमेट होंगे कि नॉन मोटाइल गैमेट होंगे? मोटाइल, मोटाइल क्यों होंगे भैया? मोटाइल, मोटाइल और नॉन मोटाइल में जानते हो डिफरेंस? मोटाइल मतलब जो मूवमेंट करेगा, फ्लैजिलेटेड होगा, और जो जहां पर हाँ सीलिएटेड हो या फ्लैजिलेट हो तभी तो मूव करेगा, तभी तो मूव करेगा ना। वो तो क्या जा रहा है वहां, तो प्रेशर से जा रहा है। जैसे आप, मैंने एग्जांपल दिया था कि आप एक बोतल ले लो और उस बोतल में किसी जगह पोर कर लो, छेद बना लो, अब उसमें हवा डालो और उस हवा की वजह से उस पोलन जहां पर छेद किए वहां पर क्या बन जाएंगे, प्रोट्रूड निकलेगी, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर निकलेगी। वो तो प्रेशर से जा रहा है ना, क्योंकि क्या किया पोलन ट्यूब ने न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब किया है, और न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब मतलब स्टिग्मा पर न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब किए हैं, और न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करने की वजह से उसमें प्रेशर जनरेट हुआ, और उस प्रेशर की वजह से वो क्या कर रही है, केमिकल की वजह से। ध्यान में रखना, जो पोलन ट्यूब होती है ना वो केमिकल से गाइड होती है, क्योंकि केमिकल सीक्रेट होते हैं, कीमोट्रोपिक मूवमेंट होता है। क्योंकि यहाँ पर जो आपके फिलीफॉर्म एपरेटस है, जो केमिकल्स हैं वो केमिकल्स उसको अट्रैक्ट कर रहे हैं, और उस पोलन ट्यूब में गैमेट्स हैं, वो गैमेट्स पोलन ट्यूब से कैरी हो रहे हैं, उसके थ्रू वो ट्रांसफर हो रहे हैं जी, समझ रहे हैं ना। तो यहाँ पर जो पोलन गैमेट्स ट्रांसफर हो रहे हैं वो, एक मिनट एक मिनट, जी। तो क्या हुआ यहाँ पर मोटाइल और नॉन मोटाइल में ये क्या रेगुलेट करता है कि मोटाइल गेमिट वो होंगे जो फ्लैजिलेट, और जो नॉन मोटाइल होंगे जिन नॉन फ्लैजिलेट हो, नॉन फ्लैजिलेट, समझ रहे हो ना। तो यहाँ पर जो एंटर, यहाँ पर जो पोलन ग्रेन में जो पोलन ट्यूब बनी है वो पोलन ट्यूब उन गेमिट को कैरी कर रही है। तो यहाँ पर जो कैरी हो रहा है ना, उसके लिए यहाँ पर एक प्रोसेस होता है
बहुत बहुत गर्म है अभी भी से अभी से गर्म
साइपोनोगेमी। कौन सा प्रोसेस होता है? साइपोनोगेमी। और ये साइपोनोगेमी एक प्रकार का फर्टिलाइजेशन का टाइप होता है, बाय साइपोनोगेमी। साइपोनोगेमी मतलब बाय पोलन ट्यूब गेमेट का कैरी होना, ऐसा बोला जाता है। जी हाँ, कुछ क्लियर हुआ? तो मोटाइल के लिए फ्लैजिला होना जरूरी है, नॉन मोटाइल के लिए फ्लैजिला की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। Then अपन बात करते हैं, पहले थोड़ा टाइप्स की बात देख लेते हैं। टाइप्स ऑफ,
ये दीपक रखता भी क्या उठा के शायद नहीं है देख चेक करेंगे।
टाइप्स ऑफ pollination की बात करें,
ये ये वाला करो। ये वाला नीचे तो पकड़ के दे।
सेल्फ pollination. Self pollination का आप को ऑटोगेमी बोल सकते हो या इसका टाइप भी मान सकते हो। किसी जगह इसको सेल्फ pollination को ऑटोगेमी भी बोल दिया जाता है और कभी इसका टाइप भी मान लिया जाता है, बात तो वही है। और एक सेकंड प्रोसेस होता है यहाँ पर जिटोनोगेमी या जिटेनोगेमी। Then third आपका सेकंड टाइप होता है cross, cross pollination. Cross pollination को जीनोगेमी हो जाएगा।
एलोगेमी हो जाएगा। ये प्योर टाइप का क्रॉस pollination है, ये इसमें यहाँ पर जिटोनोगेमी वाला अलग प्रोसेस है, यहाँ पर अपन बात करते हैं भी एक फ्लोरल डायग्राम के थ्रू, एक डायग्राम के थ्रू इसको एक्सप्लेन करते हैं। दिखाई दे रहा ना, ये फ्लावर हो जाएंगे, इधर भी फ्लावर बना दे, इधर भी फ्लावर बना दे, ये अलग अलग प्लांट है। तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर एंथर पर पोलन ग्रेन बन रहे हैं, ये पोलन ग्रेन है, और ये पोलन ग्रेन आपके कहाँ पर सेल्फ पर पहुंच रहा है, ये स्टिग्मा हो जाएगा। और यहाँ पर जो pollination आपको ये पोलन ग्रेन यहाँ पर ट्रांसफर हो रहे हैं, तो इस प्रोसेस को आप यहाँ पर सेल्फ pollination बोल सकते हो या ऑटोगेमी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हैं? ऑटोगेमी बोल सकते हो। सेकंड कंडीशन है, यहाँ से फ्लावर प्लांट सेम है, क्या है, प्लांट सेम है, लेकिन डिप, लेकिन यहाँ पर डिफरेंट फ्लावर के, यहाँ पर प्लांट एक ही सेम फ्लावर है, तो वो जो pollination होगा तो सेल्फ pollination या ऑटोगेमी बोल सकते हो। दूसरा कंडीशन है प्लांट दो टू फ्लावर के जो टू फ्लावर के बीच में जो pollination होगा, तो यहाँ से पोलन ग्रेन, ये वाला पार्ट स्टिग्मा, then ये पोलन ग्रेन यहाँ से, तो इस टाइप का जो भी pollination होगा उसको आप बोल सकते हो जिटोनोगेमी। क्या कंडीशन है यहाँ पर, सेम जिटोनोगेमी में क्या होगा, है ना, सेम तो प्लांट हो जाएगा, और यहाँ पर आपके टू फ्लावर के बीच में क्या हो रहा है, pollination हो रहा है। क्या हो रहा है, टू फ्लावर के बीच में आपका pollination हो रहा है, तो उसको जिटोनोगेमी बोल रहे हैं। यहाँ पर ध्यान में रखना क्या कंडीशन रहेगा, यहाँ पर रहेगा कंडीशन अपन बोल सकते हो इकोलॉजिकली बेस पर बोला जाए, जिटोनोगेमी में इकोलॉजिकल बेस बोला जाए, क्या बोला जाए, इकोलॉजिकली बेस, मतलब एयर के थ्रू आ रहा है तो इसको इकोलॉजिकल बेस यदि इस pollination को बोला जाए तो ये होता है क्रॉस pollination. यदि इस जिटोनोगेमी को जेनेटिकली बोला जाए, जेनेटिकली का मतलब प्लांट सेम है तो इन दोनों का, इन दोनों फ्लावर का जेनेटिक मटेरियल भी सेम होगा। जब फ्लावर प्लांट सिंगल है, सेम सिंगल प्लांट है, उस पर जो भी फ्लावर्स बन रहे हैं तो उन फ्लावर का जेनेटिक मटेरियल भी क्या होगा, सेम होगा। तो ये जेनेटिकली कैसे होंगे, सेल्फ pollination को शो करेंगे। तो आपका क्या हुआ, सेम प्लांट है, टू फ्लावर के बीच में जो pollination हो रहा है उसको जिटेनोगेमी बोल रहे हैं। लेकिन ये इकोलॉजिकल बेस से बात की जाए तो क्रॉस pollination को इंडिकेट करता है, और जेनेटिकली बेस बोला जाए तो सेल्फ pollination को इंडिकेट करता है। पूरा क्लियर, सेल्फ pollination को इंडिकेट। Then अपन बात की जाए, अब टू प्लांट है जी, इकोलॉजिकल बेस, इकोलॉजिकल दृष्टि से, इकोलॉजिकल सीक्वेंस से देखा जाए, इकोलॉजिकल का मीन्स एनवायरमेंट बेस, क्योंकि क्या कर रहा है यहाँ पर एयर के थ्रू जा रहा है ना, तो इकोलॉजी वाला इकोसिस्टम इन्वॉल्व हो रहा है, एयर के थ्रू ट्रांसफर हो रहा है, तो इस वजह से फिर आप इसको क्या बोला जाता है, क्रॉस पोलिनेटेड बोला जाता है। आप क्या बोलते हो, जब टू प्लांट के टू प्लांट मतलब टू फ्लावर के बीच में जो pollination होता है ना, टू डिफरेंट फ्लावर के बीच में pollination होता है तो उसको क्रॉस pollination बोलते हो। यहाँ फ्लावर तो डिफरेंट है लेकिन सेम प्लांट है, इस वजह से टर्म अलग बोल दिया है इसको। यहाँ पर प्लांट डिफरेंट नहीं है, प्लांट सेम है, लेकिन क्रॉस pollination वो कंडीशन मैंने इस वजह से बोला है, कौन सा, इकोलॉजिकली बेस तो कैसा है, सेल्फ pollination है, लेकिन जेनेटिकल बेस पर कौन सा है, सेल्फ pollination है, क्योंकि प्लांट का जेनेटिक मटेरियल तो सेम है ना, करेक्टर तो सेम ही आएँगे। अब कोई सा भी फ्लावर हो, जेनेटिक मटेरियल मेन बेस होता है, लेकिन कंडीशन क्या हो, यहाँ से प्लांट आपके डिफरेंट हो लेकिन स्पीसीज सेम हो, क्या हो, प्लांट डिफरेंट हो, लेकिन क्या हो, स्पीसीज सेम हो, एक ही स्पीसीज के बीच में हो, तो यहाँ से ये पोलन ग्रेन आएगा और ये पोलन ग्रेन स्टिग्मा पर ट्रांसफर हो रहा है, स्टिग्मा पर ट्रांसफर हो रहा है। तो यहाँ पर कौन सा pollination होगा? प्योर क्रॉस pollination होगा। क्रॉस pollination में डिफरेंट प्लांट हो गए, डिफरेंट प्लांट हो गए,
फोर फोर एट
डिफरेंट फ्लावर हो गए,
नाइन
लेकिन क्या कंडीशन है,
सिक्सटीन से सेवनटीन एटीन एटीन का एट एटीन का एट
सेम स्पीसीज है।
सेवन
तो यहाँ पर जो क्रॉस pollination है वो इकोलॉजिकली, इकोलॉजिकली एंड जेनेटिकली दोनों बेस पर क्रॉस pollination है।
मैं समझ गई
हुआ कुछ क्लियर कंसेप्ट? कंसेप्ट हुआ ना क्लियर? तो आप यहाँ समझ रहे हैं कि ये हो गया आपके टाइप्स ऑफ pollination को इंडिकेट करते हुए आपका डायग्राम है, ये pollination को इंडिकेट करते हुए आपका डायग्राम हो जाएगा।
गलती से।
हो गया फिर तो आज का क्लास यही फिनिश करते हैं। फिर थोड़ा सा pollination के इंडी जो भी अलग-अलग टाइप चलेंगे, फिर वो टाइप का थोड़ा डिस्क्राइब हो जाएगा, तो टाइप में थोड़ा फिर टाइम लग सकता है, क्योंकि फिर इसके मेथड ही चलेंगे फिर, क्योंकि थोड़ा सा फिर आपके पास वो रहेगा ना नोट्स, तो उससे थोड़ा सा आपको एक बार बता देंगे तो वो थोड़ा सा इजी क्लियर हो जाएगा। थ्योरेटिकल बेस चलेगा पूरा का पूरा, मेन कंसेप्ट यहाँ समझाने का यही है। तो अब जो भी चलेगा।